नमस्कार, IBC24 में आप सबका स्वागत है। bjp में संगठन का हमेशा से एक अलग महत्व रहा है, चाहे देश में bjp की सरकार हो या अलग-अलग राज्यों में, संगठन की हमेशा से एक अलग महत्वता रहती है, उसकी बहुत पूछ रहती है और संगठन के बिना पूरी पार्टी काम नहीं करती है, सरकार भी काम नहीं करती है। chhattisgarh में bjp के 14 साल पूरे होने जा रहे हैं और इसमें प्रशासन तो महत्वपूर्ण रहा ही, रमन सिंह एक ही व्यक्ति लगातार 14 साल मुख्यमंत्री रहे, लेकिन क्या उनको लगातार मुख्यमंत्री बने रहने में और इस राज्य में bjp की सरकार लगातार बनने में संगठन का कितना महत्व रहा, ये हम जानेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं bjp के अध्यक्ष Dharamlal Kaushik जी। कौशिक जी, पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई कि आपकी पार्टी की सरकार यहाँ पर 14 साल पूरे कर रही है।
जी जी
आ, क्या आपको लगता है कि 14 साल में सरकार तो रही, लेकिन संगठन और पार्टी के लिए उसके क्या मायने रहे?
भारतीय जनता पार्टी जनसंघ से लेकर के जनता पार्टी और उसके बाद में भारतीय जनता पार्टी, संगठन का अपना महत्व है, संगठन का अपना स्थान है। और इसलिए आज आप देखेंगे कि कहीं पर सरकार आने के बाद में संगठन गौड़ हो जाती है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी में इस बात को प्रमुखता दी जाती है कि हमारी पहचान सरकार बाद में है, संगठन हमारी पहचान पहली है। और इसलिए जब पूरे देश में 18 प्रदेशों में भारतीय जनता पार्टी और उसके मित्र जब सरकार चला रहे हैं, स्पष्ट बहुमत की सरकार चल रही है और इस देश में नरेंद्र मोदी जी हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री हैं, अमित शाह जी हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष अलग से दिखाई देता है। और उसी का वजह है कि संगठन के जो भूमिका और संगठन की जो अपनी पहचान, जो संगठन के उसकी संगठनात्मक जो कार्य प्रणाली, आज chhattisgarh में हम सबके लिए सौभाग्य का विषय है कि इस प्रदेश को तत्कालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी ने एक पृथक राज्य का मध्य प्रदेश में chhattisgarh का दर्जा मिला और इस chhattisgarh के कुशल नेतृत्व में डॉक्टर रमन सिंह जी के नेतृत्व में 14 वर्ष की सरकार चल रही है। मुझे कहने में ये बहुत प्रसन्नता हो रही है कि chhattisgarh प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह जी भाजपा शासित राज्यों के मुख्यमंत्री के रूप में सबसे लंबे समय तक सरकार चलाने वाले, जिनके नेतृत्व में ऐसे मुख्यमंत्री जी हमारे भारतीय जनता पार्टी के शासन राज्यों में पहले मुख्यमंत्री बन गए।
जी, तो लेकिन क्या कौशिक जी, ऐसा तो नहीं कि इतने समय से एक ही व्यक्ति मुख्यमंत्री है तो उन्होंने, जैसे आपने कहा कि संगठन मजबूत है, तो कहीं ऐसा तो नहीं हुआ कि यहाँ पर मुख्यमंत्री ज्यादा हावी हो गई और सरकार ज्यादा हावी हो गई संगठन पर?
मैं आपको इसका उदाहरण बता सकता हूं। जब chhattisgarh राज्य का गठन हुआ तो दो प्रदेशों, तीन प्रदेशों में का गठन एक साथ हुआ, chhattisgarh, झारखंड, उत्तराखंड। रिसोर्सेज के दृष्टिकोण से हम यदि विचार करेंगे तो झारखंड हमसे कमी नहीं है बल्कि मजबूत है। चाहे वहाँ की माइनिंग की हम बात करें, फॉरेस्ट की बात करें, हम उत्तराखंड की बात कर सकते हैं। लेकिन आप तीनों प्रदेशों का यदि सत्रह साल में आप देखेंगे तो सत्रह साल में और चौदह साल के जो मुख्यमंत्री के नेतृत्व में आज तीनों प्रदेश को विकास की यदि बात करेंगे तो सबसे ज़्यादा कोई विकास किया है, ये मैं नहीं कहता, कोई भी आपको ये बता देंगे कि सबसे ज़्यादा विकास किया है तो chhattisgarh ने किया है। और उसका कारण है कि एक पार्टी की सरकार, एक नेतृत्व की सरकार जिसके नेतृत्व में सरकार चल रही है, कि जिन बातों को उन्होंने पहले चुनाव में लोगों के बीच में गए, संगठन ने जाकर के जिन बातों को रखा, जनता ने स्वीकार किया और स्वीकार करने के बाद में डॉक्टर रमन सिंह जी पहले चुनाव में हमारे मुख्यमंत्री बने। और बनने के बाद में उन बातों को दोहराते हुए जहां पर सरकारें बदल गई, जहां पर नेतृत्व बदल गए, उनके मुद्दे भी बदल गए, उनके एजेंडे भी बदल गए।
जी।
लेकिन आज सफल हम लोग इसलिए हुए हैं कि यहाँ के जनता का जो आशीर्वाद और उनका विश्वास, चाहे भारतीय जनता पार्टी के ऊपर हम कह सकते हैं, डॉक्टर रमन सिंह के नेतृत्व के ऊपर, और ये वही विश्वास है जो chhattisgarh का विकास आपको दिखाई दे रहा है।
जी। मैं ये आपसे जानना चाह रहा हूं क्योंकि संगठन हम मानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी में काफी महत्वपूर्ण होता है और संगठन की बात सुनी जाती है। आपका भी कहना है कि यहाँ भी हमारा अच्छा तारतम्य है। ऐसी चीज क्या समझते हैं कि जो आपको लगता है कि इस राज्य में हो जानी चाहिए थी या उसके लिए और काम करने की जरूरत है?
देखिए, जो हो जाने चाहिए थे वो आपके सामने में है, वो आपके सामने में समस्या भी है, आपके सामने में उसका समाधान भी है। जैसे एक हमने सरगुजा को नक्सलवाद से मुक्त करके आज कनेक्टिविटी से उनको हमने सबको जोड़ दिया, लेकिन बस्तर हमारा बचा हुआ है। सरकार भी चाह रही है, फंड भी उपलब्ध है, केंद्र की सरकार की विशेष पैकेज भी है, लेकिन आज उस स्थिति में हम नहीं है जो स्थिति में मुख्यमंत्री जी चाह रहे हैं और हम संगठन जो चाह रहे हैं कि पूरे बस्तर में चाहे नेट का कनेक्टिविटी हो या हमारे सड़क के कनेक्टिविटी हो, जिसके माध्यम से नक्सलवाद हमारा समाप्त हो जाए और जैसे व्यवस्था बाकी जगह है, आम लोगों के जो जीवन भयमुक्त, बस्तर में भी उस स्थिति में हम पहुंच गए होते, लेकिन नहीं पहुंच पाए किसी भी कारण से, उसका बहुत सारे कारण हैं। लेकिन मैं ये कह सकता हूं कि मुख्यमंत्री जी ने ये चौदह वर्ष में ये प्रयास किया कि वहाँ के लोगों के मन में जो भय व्याप्त था उस भय को दूर करने का काम किया। जो कहीं ना कहीं नक्सलवाद के जो लोग पोषित रहे हैं आज उसके शिकार हो रहे हैं, उनको महसूस हुआ कि हमने ठीक नहीं किया और इस नक्सलवाद के उन्मूलन में सरकार के साथ में जुड़ रहे हैं। और उसके साथ में जो रोड की कनेक्टिविटी की मैंने बात की कि बीजापुर की क्या हालत रही है, कितने घंटे में लोग पहुंचते थे, सुकमा की क्या हालत रही है, लेकिन आज वहां पर हम जगदलपुर से बस वहां से डेढ़ घंटा दो घंटा में हम पहुंच पा रहे हैं, लेकिन और आगे तक हमको पहुंचना है। तो निश्चित रूप से जो आप बोल रहे हैं इस दिशा में सरकार और केंद्र से, दूसरे प्रदेश से और संगठन भी चाह रही है कि जैसा छोटा सा chhattisgarh राज्य मिला तो विकास पूरे chhattisgarh का होना चाहिए, लेकिन वो जो विकास होना चाहिए कहीं ना कहीं उस बाधे के कारण में वो विकास हमारा प्रभावित हुआ है।
मैं मैं प्रशंसा करता हूं आपकी ऑनेस्टी की, आपने ये बात बताई कि वहां पर कमी है, लेकिन अगर हम ये देखें कि लगातार पिछले चौदह साल में वही लोग मंत्री बने हुए हैं, वही पोस्ट पे हैं, क्या आपको लगता नहीं कि राज्य में जो युवा नेतृत्व उभरना चाहिए था वो उभर नहीं पाया? संगठन क्या इस चीज़ को देने में सफल नहीं हो पाया? आप मंत्री देखिए, कोई भी ऐसा केदार कश्यप जी को छोड़ दें, यंग अगर उनको मान लें, वो भी इतने यंग नहीं है, मतलब चालीस साल के तो होंगे, तो ऐसा कोई युवा नेतृत्व या नहीं दिया
मुझे लगता है कि सब हमारे युवा मंत्री हैं, लगभग ये सब युवा मोर्चा में काम किए हैं और युवा मोर्चा में काम करने के बाद में आज मंत्री के रूप में शासन में विराजमान है।
किए हैं?
और सभी का यदि आप देखेंगे तो एक दो के यदि छोड़ दें तो ये सब लगभग कोई पचास के हैं, पैंतालीस के हैं, पचपन के हैं, उससे ज़्यादा के नहीं हैं। और इतना तो आप एक समय का आयु का बंधन नहीं, आयु की छूट नहीं देती।
राजनीति में छूट होती है। हाँ।
मैं ये बोल रहा हूं कि बहुत उम्र नहीं है राजनीति में। मुझे इस बात का गर्व है और फक्र है कि यहाँ पर विधानसभा उपाध्यक्ष के रूप में आज हमारे नब्बे वर्ष के बद्रीधर दीवान जैसे लोग भी यहाँ पर काम कर रहे हैं। तो यहाँ पर बिल्कुल कम आयु के हमारे केदार कश्यप से लेकर के और भी हमारे मंत्री काम कर रहे हैं, मतलब सीनियर और जूनियर। ये यदि आप कहेंगे तो सबका समागम chhattisgarh में सरकार में आपको दिखाई देगा।
अच्छा, एक चीज बताइए कि न, न, रमन सिंह जी का कद, मतलब कद वैसे भी बड़ा है, वो शारीरिक रूप से अच्छे खासे हष्टपुष्ट है और राजनीतिक रूप से भी उनका कद काफी अच्छा बड़ा है।
हाँ,
आपको कभी लगा कि उनके यहाँ पर मुख्यमंत्री रहते, जो आप भी काफी समय आप अध्यक्ष हैं, तो कुछ ऐसा है कि वो ज्यादा प्रभावी रहते हों या कोई चीज आप करना चाहते हो नहीं कर पाते हो, ऐसा कभी होता है?
ये हमारे लिए बहुत अच्छा सहयोग है कि संगठन जो काम करना चाहे, कम से कम हमारे मुख्यमंत्री जी ने कभी नहीं कहा कि ये काम आपको नहीं करना चाहिए, बल्कि उस बारे में ये हमेशा प्रेरित करते हैं कि आप जो कर रहे हैं हमारे लिए जो होगा हमको आप बताना, हम बिल्कुल उसमें साथ में चलेंगे। और सरकार के भी जब बातें आती है तो संगठन में जब बैठ कर के विचार करते हैं तो हम भी इस बात को कहते हैं कि आप सरकार चलाइए और संगठन पूरे दमखम के साथ आपके पीछे खड़ा हुआ है, चिंता करने की कोई बात नहीं।
अच्छा, एक ये बताइए, ये तिहार का क्या फंडा है? अब देखिए, वैसे इस देश में तिहार क्या कम थे जो आप ये बोनस तिहार और ये सौभाग्य बिजली का वाला तिहार, तेंदू पत्ता वाला तिहार, ये क्या कंसेप्ट लेके आए हैं आप? ये संगठन का कंसेप्ट है कि सरकार की तरफ से आया है?
देखिए जी, देखिए जी, ये जो देश है ऋषि और कृषि संस्कृति का देश है और ये प्रदेश है। बड़े बड़े हमारे ऋषि मुनि हुए हैं और बड़े बड़े हमारे किसान हुए हैं कि यहाँ पर आप देखेंगे कि जैसे ही हरेली आया तो हरेली से लेकर के तीजा पोरा से लेकर के आपका अनेक फेस्टिवल, अभी तो महोत्सव का दौर चलता है, राजीव महोत्सव चलेगा, मेले हमारा ये चलेगा, सिरपुर का चलेगा। तो जब सारा महोत्सव हम मना रहे हैं तो हमारे जीवन में जो खुशी आ रही है उसका महोत्सव हमको क्यों नहीं मनाना चाहिए। इसलिए हमने बोनस त्यौहार कहा। बोनस त्यौहार क्यों कहा कि अकाल की स्थिति है, काली संकट छाया हुआ है, फसल किसान के तबाह हो गए हैं और आज किसानों के पास में क्या है, दिवाली वो कैसे मनाएंगे। तब हम सब लोग बैठ कर के विचार किए कि अब हमारे अनुकूल स्थिति है, बोनस उनको मिलना चाहिए और हमने कहा है बोनस हमको देंगे। और इसलिए आप देखे होंगे कि जो भीड़ उमड़ी है वो त्यौहार नहीं है तो क्या है, जलसा जलसा। चालीस लाख, पचास लाख, पचपन लाख, साठ लाख जोड़ जोड़ रहे हैं, नाच गाना हो रहे हैं, वहाँ पर होटल वाले लगे हुए हैं, ठेले वाले लगे हुए हैं, लोग आ रहे हैं जा रहे हैं। यही तो त्यौहार है। त्यौहार का मतलब मन में खुशियाँ।
पर लेकिन विरोधी ये कहते हैं कि शिक्षक हड़ताल कर रहे हैं, किसानों को परेशान है, आपने बीच में उनको कहा कि हर साल बोनस देंगे और केवल इस साल दिया, दो साल नहीं दिया, और आप त्योहार मना रहे हैं।
आप मुझे ये बताइए कि ऐसा कोई सरकार बता दो प्रदेश में, हिंदुस्तान में, कि चुनाव के समय आए और लोग हड़ताल ना करें।
मतलब चुनावी हड़ताल है, मतलब आपको लगता है?
और आज के नहीं है ये, जब दूसरे की सरकार रही तो भी हड़ताल रहे, केवल अंतर इतना ही था कि उसके हड़ताल में लाठियां खाते थे, हमारे हड़ताल में उसको समझौता करके उसको मना लेते हैं, इतना ही अंतर है।
चलिए कौशिक साहब, ये बताइए कि ये मिशन पैंसठ है, छियासठ है, और ये मिशन पैंसठ छियासठ है क्या?
भारतीय जनता पार्टी के हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह जी का chhattisgarh प्रवास हुआ था और chhattisgarh प्रवास के द्वारा दौरान अनेक बैठकें हमारी हुई। उस बैठकों में बातचीत हुई, यार आप लोग पचास सीट इक्यावन सीट लेकर के आते हो, उसको बढ़ा सकते हो, तीसरी बार की सरकार है, चौथी बारी में जानी है, और जनता के लिए क्या नहीं किए हैं। हम लोगों ने स्वाभाविक रूप से कहा कि हम इसको बढ़ा सकते हैं। तो राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने कहा कि मिशन 65, मिशन 65 कि हमारे मुख्यमंत्री जी के जो उम्र है वो भी पैंसठ पार किए हैं और चौथे बारी में जा रहे हैं, इसलिए मिशन 65 हमने रखा है कि चौथी पारी में मिशन 65 में हम पैंसठ सीट जीत करके आना है। और बहुत कठिन नहीं है। आप देखे होंगे कि उत्तर प्रदेश का जब रिजल्ट आया, मुझे लगता है किसी को विश्वास नहीं हुआ होगा कि हम इतने सीटें जीत करके आ रहे हैं। उत्तराखंड का आप देखें, आज जनता के लिए, प्रदेश के लिए, यहाँ के विकास के लिए, मानव संसाधन के लिए क्या नहीं किए हैं।
मुझे लगता है कि चौदह वर्ष पहले की हम बात करेंगे और आज यदि बात करेंगे तो लोगों के जीवन में खुशहाली है, लोगों के जीवन में उमंग है। आज नए नए आयाम गढ़ रहे हैं, विकास के जो हम बुनियाद रखे थे उसको पार करके छलांग लगा रहे हैं। और ऐसे समय में मुझे लगता है कि मिशन 65 बहुत कठिन नहीं है।
लेकिन समस्या क्या है कि आपका और जो कांग्रेस का जो यहाँ पर वोटिंग परसेंटेज है वो बहुत कम है। मतलब अगर पूरे वोट निकाल लिए जाएं तो कई जगहों पे सीटों पे तो आप पाँच हज़ार और उससे कम वोटों से जीते हुए हैं, तो इसलिए यहाँ पे ये मुश्किल लगता है कि आप पैंसठ जब बात करते हैं तो।
तो देख देखिए, आप तो ये भी कह सकते हैं कि मध्य प्रदेश में कभी भाजपा की सरकार नहीं बोली तो एक बात बोल देते थे कि chhattisgarh के कारण ये नहीं बन पाई। लेकिन जिस दिन राज्य का निर्माण हुआ और पहले बार चुनाव हुआ, चुनाव के बाद में जो जनता का जो आशीर्वाद, हम लगातार सरकार में बने हुए हैं और इसलिए हमें पूरा उम्मीद है कि पिछले बार का चुनाव हमारे लिए सबसे कठिन चुनाव था, लेकिन इस बार ना वो चुनौतियां हमारे सामने में है, ना वो चैलेंजेस हमारे सामने में है, और बल्कि जनता के लिए हमने जो वादा किया है, जो करना चाहिए, हमने पूरा करने का प्रयास किया है और हमने किया है, सरकार ने हमारी की है। और इसलिए हमको भरोसा है कि जनता का आशीर्वाद इस बार चौथे बार में जिस प्रकार से धान का बोनस सरकार ने दिया है, वापसी बोनस के रूप में 65 प्लस में हम आएंगे।
एक चीज और विरोधी कहते हैं आपके बारे में कि भले ही आप अध्यक्ष हैं लेकिन आप अपनी सीट नहीं जीत पाए। बोले ऑल्टरनेट तरीके से जीतते हैं, पहले जीते फिर हारे, फिर जीते फिर हारे, और इस बार आप नहीं जीते हैं लेकिन आप अध्यक्ष हैं तो कैसे जिताएंगे? विरोधियों का ही मानना है।
तो मैं आपको फिर बता रहा हूं कि इस बार सीट हमारे हम बिल्हा फिर जीत रहे हैं और और बिल्हा से मैं जब भी जीता हूं, भारतीय जनता पार्टी धर्म कौशिक ही जीता है, भारतीय जनता पार्टी जीती है, वो भी गढ़ वैसे रहा है।
चांस भी है आपका जी,
बावन में सीट का निर्माण हुआ, संतावन में,
अट्ठानवे में आप पहली बार जीते हैं।
तब से लेकर के वहां के जो प्रकृति है मालूम है। लेकिन उसके बाद भी मैं बोल रहा हूं मैं कि इस बार बिल्हा हम जीत रहे हैं और पूरे प्रदेश में हम जीत रहे हैं।
ये बताइए कि नेतृत्व का क्या होगा? बड़ी सुगबुगाहट उठती है कि हो सकता है कि अब ऑलरेडी पंद्रह साल हो चुके होंगे मुख्यमंत्री जी को, तो रमन सिंह जी को हो सकता है केंद्र में बुला लिया जाए और यहाँ पर कोई नया मुख्यमंत्री बने। आप भी
ऐसा भारतीय जनता पार्टी के संविधान में नहीं है कि तीसरे बार मुख्यमंत्री बन गए तो चौथी बार नहीं बन सकते।
संविधान में नहीं है, लेकिन बाकी नेताओं के अंदर वो उनकी आकांक्षा तो है, उनकी तो
आकांक्षा पालना चाहिए, राजनीति में है तो राजनीति में आकांक्षा पालना चाहिए, लेकिन उतना ही पालना चाहिए कि खुद में पीड़ा महसूस ना हो।
अच्छा, कई जगह ये भी होता है कि जो अध्यक्ष होता है आपकी पार्टी का वो मुख्यमंत्री भी बन सकता है और बनता है कई जगह। जैसे अगर चलिए उत्तर प्रदेश में छोड़ दे तो मुख्यमंत्री तो जरूर बने, तो क्या आपके मन में ऐसा लगता है कि आपको भी मुख्यमंत्री होना चाहिए?
मेरा एक ही संकल्प है कि चौथी बार प्रचंड बहुमत से सरकार बने और जिनके नेतृत्व में, जिनके हाथों में chhattisgarh आज कुशलता के साथ में आगे बढ़ रहे हैं, उनके नेतृत्व में chhattisgarh सर्वांगीण विकास की दिशा में अग्रसर हो।
अच्छा, एक चीज और बताइए कि ये माना जाता है कि जो chhattisgarh है ये आदिवासी प्रमुख राज्य है और कई बार मांग उठती है कि यहाँ पर एक आदिवासी वर्ग से कोई मुख्यमंत्री होना चाहिए, तो आपको नहीं लगता कि हो सकता है कि आने वाले समय में, जैसे हम जैसे गुजरात में देख रहे हैं कि जातिवाद खत्म हो गया था, लेकिन इस बार पाटीदार और इस तरीके के लोगों की आवाज़ मुखर हो रही है वहां पर, क्या आपको लगता नहीं कि chhattisgarh में ऐसी जरूरत है?
पता नहीं, मुझे नहीं मालूम असली है कि नकली है, शायद लोगों ने प्रयास किया लेकिन आज खरे नहीं उतरे। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने जिनको दायित्व तो दिया है वो जाति पाति धर्म के आधार पर नहीं दिया है। ये chhattisgarh का राज्य का निर्माण धर्म के आधार पर नहीं हुआ है, संप्रदाय के आधार पर नहीं हुआ है। chhattisgarh का वास्तविक में जो हक था वो हक उनको मिला नहीं। chhattisgarh का जो विकास होना चाहिए था विकास हुआ नहीं, और इसलिए chhattisgarh के विकास के लिए, यहाँ के लोगों के कल्याण के लिए राज्य का विकास हुआ है, राज्य का निर्माण हुआ है। और यही हमारा नेतृत्व का सोच रहा है। और यही सोच के कारण में जिनको नेतृत्व करने का अवसर मिला उन्होंने यह साबित करके दिखा दिया है कि धर्म, जाति, संप्रदाय इन बंधन से मुक्त रह करके कि जनता की सेवा ही मेरा उद्देश्य होना चाहिए और उनके कल्याण से ही ये प्रदेश का कल्याण है और उनके कल्याण से ही पार्टी का कल्याण है, और उसी भाव में लगे हुए हैं और उसी भाव को लेकर के आगे चल रहे हैं।
बड़ी चुनौती किसे मानते हैं, जोगी को कि कांग्रेस को?
देखिए जी, पहले हम तीन चुनाव लड़े हैं तो एक पार्टी रही है।
हम्म।
आज हम ये कह सकते हैं कि यदि बसपा वगैरह को और ये करें तो कांग्रेस के विभाजन अब दो पार्टी है। अब दो पार्टी है, दोनों अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ेंगे और अस्तित्व की लड़ाई में कौन सेकंड में आएंगे, थर्ड में आएंगे, लेकिन हमारे लिए रास्ता खुला हुआ है, जनता का आशीर्वाद है, हमको तो एक नंबर में ही रहना है।
नहीं, चुनौती आपको, अच्छा ये कहते हैं कि जोगी जी तो दोस्त हैं, आप ही की मदद करते हैं, ये सच है ये बात?
देखिए, कोई राजनीति में अपने भविष्य को संकट में डाल करके कोई मदद नहीं करने वाले हैं। सब अपने भविष्य को लेकर के चिंतित रहते हैं, इसलिए ऐसा नहीं कह सकते कि कोई किसी के मदद के कारण में पार्टी बनाए और किसी को मदद के लिए अपने आप को खत्म कर दे। तो इसलिए हमारे सामने जब बात करेंगे तो दोनों अपने अपने स्तर पर लड़ाई लड़ेंगे और उनके सामने हम लोग चुनाव लड़ेंगे।
आपको क्या लगता है कि जो bjp अपने बल पे चुनाव लड़ती है कि उसको इस समय विपक्ष काफी स्ट्रांग नहीं मिल रहा? मतलब अगर हम देखें कांग्रेस में तो एक नेतृत्व की आ, परेशानी होती है कि कोई एक फेस नहीं होता या कौन नेतृत्व कर रहा है ये समझ में नहीं आता, या जिस तरह की राजनीति कांग्रेस इस समय कर रही है उससे आपको फायदा मिलता है, आपके अपने संगठन मजबूत होने से फायदा मिलता है कि सामने वाले का संगठन मजबूत नहीं है तो उसका आपको ज्यादा फायदा मिल जाता है?
सारी बातों का लाभ हमको मिलता है। सामने का नेतृत्व का संकट, अपने है स्थायी नेतृत्व, सुदृढ़ नेतृत्व।
दूसरी बात, हम केवल चुनाव के लिए किसी को मोहरा नहीं बनाते। यदि हमने जनता से वादा किया है, भारतीय जनता पार्टी एक ऐसी पार्टी है जो विकास को लेकर के चुनाव लड़ती है, नहीं तो लोग ना स्लोगन बदलते रहते हैं, नारे बदलते रहते हैं, भारतीय जनता पार्टी कभी नहीं बदली।
लेकिन विकास, आपने कहा कि विकास आपका मुद्दा रहता है और नारा रहता है, लेकिन हमने देखा कि धर्म को लेकिन आप जरूर लेके आते हैं। देखिए, ये आरोप आप पे लगातार लगता रहा है कि अभी चाहे गुजरात के इलेक्शन हम देख रहे हो या उससे यूपी देख रहे हो, कहीं ना कहीं से आप धर्म, अब राहुल गांधी अगर मंदिर जा रहे हैं तो आपके पेट में दर्द क्यों हो रहा है साहब? ये बताइए।
नहीं, हम तो बोल रहे हैं कि चुनाव के बाद भी उनको मंदिर जाना चाहिए, और इतना ही नहीं, हम तो पूछ भी रहे हैं कि मंदिर के निर्माण में आपके क्या रहे, आपको स्पष्ट खुलासा भी करना चाहिए, क्योंकि राम मंदिर का जो मुद्दा है, ये राम मंदिर का मुद्दा नहीं है, यहाँ के हिंदू सनातन संस्कृति का एक अस्तित्व का भी मुद्दा है, जिस बात को लेकर के चल रहे हैं कि राम मंदिर का निर्माण होना चाहिए और सुप्रीम कोर्ट में है, सहमति बन जाए, वार्ता चल रही है, तो हमने कहाँ आपत्ति किया है कि आप मंदिर मत जाएं।
एक चीज बताइए, आखिरी सवाल मेरा यह है कि अगले साल चुनाव होंगे, आप क्योंकि आप लगातार पंद्रह साल से चौदह साल से सरकार में हैं, तो अब ऐसे क्या मुद्दा जनता के सामने लेके जाएंगे कि देखिए अब हम ये करेंगे, अभी तक हम ये कर चुके हैं, वो तो आप बताएंगे ही बताएंगे, अभी आपने बताया अभी, लेकिन ऐसी नई चीज आप जनता के सामने क्या रखेंगे जिससे कि आपको लगे कि आप अगली बार भी चुनाव जीत जाएं?
वास्तविक में chhattisgarh के विकास और उसके साथ में यहाँ के मानव संसाधन कि चौदह वर्ष में एक रेखांक रेखांकित करने का हमने काम किया है। अब जो हमारे विकास है, जिस बात का मैंने उल्लेख किया है कि उस उल्लेख में जो यहाँ की प्रगति लोगों के जीवन में हम चाहते हैं, शिक्षा से लेकर के स्वास्थ्य से लेकर के बाकी चीज़ों में, और दूसरा मैंने कहा कि यहाँ के जो बस्तर से लेकर के सरगुजा तक के नेट के माध्यम से हो, जहाँ सड़कें नहीं हैं सड़कें के माध्यम से हो, और उसके बाद में हमारे यहाँ जिस बात की कमी हम लोग भी महसूस करते हैं, पूरे देश कमी कर रहे हैं कि आज भी हमारा अस्पताल खोले हैं, जितने डॉक्टर की आवश्यकता है वो नहीं। आप स्कूल खोले हैं, कॉलेज खोले हैं, लेकिन विषय के टीचर आपके पास में जितनी होनी चाहिए आपके पास में नहीं है। ऐसे बहुत सारी समस्याएं हैं।
तो जो मोबाइल बांट रहे हैं वो पॉपुलिस्ट है क्या, उसकी वजह से जीतना चाहते हैं?
आप तो ये भी बोल सकते हो कि चावल बांटे हो इसलिए जीते हो, आप ये भी बोल सकते हो कि धान की बोनस बांटे हो इसलिए जीते हो, तो क्या हम बोनस ना दें किसानों को? आज हमारे गांव में हम जब 108 चला रहे हैं ना, 102 चला रहे हैं ना, तो आखिर उनको बुलाएंगे कैसे आप? मोबाइल चाहिए कि नहीं चाहिए? तो ये तो अब कंपलसरी हो गया है कि मोबाइल रहना चाहिए। इसलिए जहां पर नहीं है, वास्तविक में एक बड़ा काम डॉक्टर रमन सिंह जी ने जो किया है कि जो गरीबी और अमीरी के जो बीच के खाई, कि जैसे बच्चे स्कूल गए तो एक के बच्चे साइकिल में आ रहे हैं, दूसरे के बच्चे के पास साइकिल नहीं है, एक लैपटॉप चला रहे हैं, दूसरे के बच्चे के पास में नहीं है। इन तमाम जो बातें हैं, कहीं ना कहीं जो उसको वो फील करते हैं, गिल्टी उसको महसूस होता है कि मेरे पास काश काश मैं भी ये कर सकता। वास्तविक में ये जो काश है ना, उसको लेकर के कि नहीं, यदि उनके पिताजी उनके परिवार वाले दे रहे हैं तो आपका कोई नहीं है, तो हम आपके साथ में हैं, आप उनसे कम नहीं रहेंगे। ये जो सम्मान का एक दर्जा और उनके मन में एक जज्बा कि आपको ये ना हो कि मैं आर्थिक रूप से कमजोर हूं, इसके कारण मेरे पास में नहीं है, इसको दूर करने के लिए, उनको सम्मान में उचित स्थान दिलाने के लिए और उनकी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए जो करना पड़ेगा करेंगे, और ये डॉक्टर रमन सिंह कर रहे हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद Dharamlal Kaushik जी, आपने बड़ी बेबाकी से सारे सवालों का जवाब दिया। मैं आपको शुभकामनाएं देता हूं कि अगला चुनाव भी आप जीतें।
जी बहुत धन्यवाद।
ये थे हमारे साथ Dharamlal Kaushik जी, जिन्होंने बहुत ही खूबसूरती से, बेबाकी से हमारे सवालों का जवाब दिया। उन्होंने ये भी बताया कि क्या और करने की ज़रूरत है और ये तो बताया कि और क्या-क्या कर रहे हैं। उन्होंने मिशन 65 के पीछे की भी अपनी स्ट्रेटजी तो नहीं बताई, लेकिन ये बताया कि वो कैसे उसको जीत करके लाएंगे। तो ये थे हमारे साथ Dharamlal Kaushik. आप देखते रहिए IBC24।